नमस्कार दोस्तों, मैं गौतम सिंह आज आपके लिए लेकर आया हूँ नींबू के फायदे, benefits of lemon. यानी नींबू किन किन बीमारियों में फ़ायदेमंद है, मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। छोटा सा दिखने वाला नींबू औषधीय गुणों का खजाना है। इसके रस का इस्तेमाल जायकेदार व्यंजनों से लेकर कई तरह की रिफ्रेशिंग ड्रिंक बनाने के लिए किया जाता है। भले ही नींबू स्वाद में खट्टा हो, लेकिन नींबू के फायदे कई हैं। नींबू का उपयोग शरीर के लिए कई तरह से फायदेमंद हो सकता है। नींबू के फायदे देखिए, वजन कम करने के लिए नींबू के फायदे। एनसीबीआई यानी national centre for biotechnology information की वेबसाइट पर प्रकाशित चूहों पर किए गए एक अध्ययन के अनुसार नींबू में मौजूद पॉलीफेनॉल्स बढ़ते मोटापे को नियंत्रित कर सकते हैं। शरीर में अतिरिक्त फैट के जमने से रोकने के लिए ये पॉलीफेनॉल्स कारगर माने गए हैं। इस विषय पर किए गए एक अन्य अध्ययन के अनुसार डिटॉक्स ड्रिंक के रूप में नींबू शरीर से फैट को कम करने में मदद कर सकता है। इसके अलावा नींबू के रस का सेवन गुनगुने पानी के साथ करना और उपयोगी हो सकता है। दरअसल नींबू का रस का सेवन अगर गुनगुने पानी के साथ किया जाए तो यह पाचन को बढ़ावा देता है और चयापचय दर में सुधार कर वजन कम करने में सहायक हो सकता है। इसके अलावा नींबू को विटामिन सी का भी अच्छा स्रोत माना गया है और वजन बढ़ाने के लिए विटामिन सी सबसे खास तत्व माना जाता है। इतना ही नहीं, वजन घटाने के लिए कई लोग नींबू पानी में शहद का भी सेवन करते हैं, जो वजन घटाने के लिए एक सुरक्षित घरेलू उपाय है। कैंसर के लिए देखिए, नींबू का उपयोग कैंसर के लिए, इसमें कोई शक नहीं कि कैंसर एक गंभीर बीमारी है और इसका एकमात्र उपाय डॉक्टरी इलाज ही है। हालांकि जीवन शैली और खान पान की आदतों में बदलाव कर इसके जोखिम को कम जरूर किया जा सकता है। खास तौर पर अगर सिट्रस फल जैसे कि संतरे और नींबू की बात की जाए तो इनके सेवन से कैंसर से बचाव हो सकता है। इसके अलावा एनसीबीआई की वेबसाइट पर प्रकाशित एक माध्यम के अनुसार नींबू जैसे सिट्रस फलों का सेवन करने से अग्नाशय के कैंसर से बचा जा सकता है। वहीं एक अन्य अध्ययन के अनुसार नींबू में मौजूद फ्लेवोनॉइड्स नोइड्स एंटी कैंसर के रूप में काम कर सकते हैं। साथ ही सिट्रस फलों में एंटी ट्यूमर और केमो प्रिवेंटिव गुण भी मौजूद हैं। फीवर के लिए नींबू। बुखार होने के पीछे कई कारण हो सकते हैं, जिसमें बैक्टीरियल और वायरल संक्रमण प्रमुख है। ऐसे में यह नींबू का सेवन मददगार हो सकता है। कई लोग बुखार के लिए घरेलू उपाय के तौर पर नींबू का उपयोग करते हैं। अगर बात करें कि नींबू के गुण की, तो यह विटामिन सी से समृद्ध होता है और इससे बैक्टीरिया और वायरस के कारण होने वाले संक्रमण से बचाव करने में काफ़ी मदद मिल सकता है। हालाँकि इस बारे में सटीक वैज्ञानिक शोध की कमी है, लेकिन जैसे कि इसमें विटामिन सी है तो रोग प्रतिरोधक क्षमता में सुधार और बुखार से बचाव के लिए घरेलू उपाय के तौर पर नींबू का सेवन लाभकारी हो सकता है। हृदय के लिए नींबू। नींबू का रस हृदय को स्वस्थ रखने में भी अहम भूमिका निभा सकता है। जैसे कि हमने बताया कि नींबू विटामिन सी बड़ा स्रोत है और विटामिन सी युक्त खाद्य पदार्थ यानी कि कोरोनरी हृदय रोग के जोखिम को कम कर सकता है। कई बार ब्लड प्रेशर की समस्या भी हृदय रोग का कारण बन सकती है। ऐसे में कुछ वैज्ञानिक अध्ययन बताते हैं कि विटामिन सी रक्तचाप को नियंत्रित करने का काम भी करता है, जो हृदय के लिए लाभकारी हो सकता है। वहीं नींबू जैसे सिट्रिक फल फ्लेवोनोइड्स से भरपूर होते हैं, जो एथेरोस्क्लेरोसिस धमनियों में प्लाक जमना के उपचार में मदद कर सकते हैं। सिट्रस फ्लेवोनोइड्स की क्षमता की का बात की जाए तो यह ऑक्सीडेटिव तनाव, हाइपरलिपिडेमिया, खून में जमा फैट, सूजन को कम करने, धमनी रक्तचाप और लिपिड चयापचय में सुधार का काम करता है। हृदय को स्वस्थ रखने के लिए दैनिक जीवन में नींबू को शामिल करना बहुत ज़रूरी है। किडनी स्टोन के लिए नींबू, देखिए किडनी स्टोन जो होता है उसके लिए नींबू कितने फ़ायदेमंद है। जिन्हें किडनी स्टोन की शिकायत है वो अपनी डाइट में नींबू को शामिल कर सकते हैं। दरअसल नींबू में मौजूद सिट्रेट गुण पथरी को बनने से रोक सकता है। भले ही इसका नेचर एसिडिक हो, लेकिन शरीर में जाकर यह एल्कलाइन प्रभाव देता है और किडनी के लिए क्लींजर की तरह काम करता है। ऐसे में भरपूर मात्रा में पानी के साथ साथ नींबू पानी का सेवन भी लाभकारी हो सकता है। फिर भी बेहतर यही है कि इस बारे में डॉक्टरी सलाह ली जाए।
एनीमिया से बचाव के लिए नींबू। देखिए, अगर शरीर को सही मात्रा में आयरन न मिले तो खून की कमी यानी एनीमिया या का जोखिम हो सकता है। ऐसे में एनसीबीआई की वेबसाइट पर प्रकाशित स्टडी के अनुसार अगर आयरन युक्त खाद्य पदार्थों के साथ विटामिन सी युक्त आहार का सेवन किया जाए तो शरीर में आयरन के सही अवशोषण में मदद मिल सकती है। इस स्थिति में आयरन युक्त आहार के साथ नींबू, जो कि एक विटामिन सी युक्त खाद्य पदार्थ है, लाभकारी हो सकता है और खून की कमी के जोखिम से बचाव कर सकता है। रोग प्रतिरोधक क्षमता, अगर व्यक्ति की रोग प्रतिरोधक क्षमता यानी इम्यून पावर सही हो तो व्यक्ति का शरीर बीमारियों के जोखिम से बच सकता है। ऐसे में विटामिन सी रोग प्रतिरोधक क्षमता में सुधार करने में काफ़ी सहायक हो सकता है। विटामिन सी कई तरह की शारीरिक समस्याओं में शरीर का बचाव कर सकता है। ऐसे में रोग प्रतिरोधक क्षमता में सुधार करने, खुद को बीमारी से बचाव करने के लिए घरेलू उपाय के तौर नींबू को आहार में शामिल किया जा सकता है। लीवर के लिए नींबू रस के फायदे। नींबू या नींबू रस के फायदे की बात की जाए तो यह लीवर के लिए भी काफ़ी फायदेमंद हो सकता है। दरअसल एनसीबीआई वेबसाइट पर प्रकाशित एक शोध में अल्कोहल से प्रभावित लीवर नींबू की सुरक्षात्मक प्रतिक्रिया देखी गई है। इसकी कारण है नींबू में मौजूद हेपेटोप्रोटेक्टिव गुण के माना जा सकता है। इसके अलावा एक अन्य शोध के अनुसार बिना चीनी का फर्मेंटेड नींबू जूस लीवर सूजन और चोट में सुधार करने में सहायक हो सकता है। दरअसल ये शोध जानवरों पर किए गए हैं। ऐसे में इंसानों पर इसका कितना असर होगा, इस बारे में अभी शोध जरूरी है। श्वसन स्वास्थ्य के लिए नींबू। श्वसन समस्या की बात करें तो श्वसन तंत्र के संक्रमण से कई तरह की समस्याएं हैं, जैसे दमा, खांसी, ब्रोंकाइटिस, निमोनिया, अन्य फेफड़ों से संबंधित परेशानियां हो सकती है। ऐसे में शोध के अनुसार विटामिन सी श्वसन तंत्र के लिए संक्रमण से बचाव में सहायक हो सकता है। विटामिन सी युक्त नींबू का सेवन सूजन और संक्रमण से भी लड़ने में सहायक हो सकता है। इतना ही नहीं, नींबू का जूस और शहद मिलाकर घरेलू कफ सिरप भी तैयार सेवन किया जा सकता है। इतना ही नहीं, विटामिन सी पूरक और चिकित्सक खुराक का भी कॉम्बिनेशन सीने में दर्द, बुखार और ठंड लगने की समस्या से भी राहत दिला सकता है। ब्लड प्रेशर के लिए नींबू। देखिए, नींबू में मौजूद विटामिन सी ब्लड प्रेशर को संतुलित रखने का काम कर सकता है। इसके अलावा इसी विषय में किए गए शोध में यह भी पाया गया है कि नींबू का सेवन और नियमित वॉक करने से रक्तचाप का स्तर कम हो जाता है। हालांकि अगर कई ब्लड प्रेशर की दवाइयाँ का सेवन कर रहा है तो नींबू का उपयोग करने से पहले एक बार डॉक्टर की सलाह जरूर लें। मुहासों के लिए नींबू। नींबू सिर्फ स्वास्थ्य के लिए ही नहीं बल्कि त्वचा के लिए भी लाभकारी हो सकता है। मुहासों से प्रभावित त्वचा पर नींबू का जूस या नींबू का तेल लगाया जा सकता है। हल्के फुल्के मुहासों के लिए इसे एक प्रभावकारी घरेलू नुस्खे की तरह उपयोग किया जा सकता है। स्ट्रेच मार्क्स। शरीर के वजन और आकार में बदलाव के कारण नजर आने वाली स्ट्रेच मार्क कई लोगों के लिए परेशानी का कारण बन सकते हैं। ऐसे में विटामिन सी स्ट्रेच मार्क की समस्या को कम कर सकता है। एक स्टडी के अनुसार विटामिन सी त्वचा में कोलेजन को बढ़ाकर स्ट्रेच मार्क को कम करने में सहायक हो सकता है। ऐसे में स्ट्रेच मार्क्स की परेशानी को कम करने के लिए नींबू को का सहारा ले सकते हैं। हालांकि स्ट्रेच मार्क के दाग को पूरी तरह खत्म नहीं किया जा सकता, लेकिन उपाय करने से दाग हल्के हो सकते हैं। इसके अलावा नींबू एक घरेलू उपाय के तौर पर है, इस इसे लेकर शोध का अभाव करें। इसलिए जो है नींबू का असर यह दाग की स्थिति पर भी निर्भर करता है। झुर्रियों के लिए देखिए, झुर्रियों को कम करने के लिए भी नींबू कारगर हो सकता है। नींबू में मौजूद विटामिन सी की यहाँ सुरक्षात्मक भूमिका देखी जा सकती है। विटामिन सी एक कारगर एंटीऑक्सीडेंट है और झुर्रियों को हटाकर एजिंग के प्रभाव को कम करने में मदद कर सकता है। इसमें मौजूद एंटी एजिंग और का गुण होता है। इसके अलावा विटामिन सी कोलेजन को बढ़ा सकता है और सूर्य के हानिकारक पराबैंगनी किरणें से त्वचा को भी रक्षा कर सकता है। ऐसे में नींबू का उपयोग किया जा सकता है। वही एक अन्य शोध में बताया गया है कि जूस के सेवन से ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस के कारण होने वाली प्रीमेच्योर स्किन एजिंग से बचाव कर सकता है नींबू। बालों के लिए नींबू, देखिए बालों की बात करें तो डेंड्रफ की समस्या काफ़ी आम है, मतलब कि रूसी जो आप बोलते हैं, डेंड्रफ लगभग 50 प्रतिशत आबादी को प्रभावित करती है। ऐसे में बालों में नींबू का रस लगाने के बहुत फायदे होते हैं। नींबू का रस अगर आप बाल में लगाते हैं तो डेंड्रफ की समस्या जो है आपका दूर हो जाएगा। तो दोस्तों ये था नींबू के फायदे, benefits of lemon, यानी नींबू किन किन बीमारियों में फ़ायदेमंद है मैं आपको बताया अभी। अगर आपको वीडियो हमारा पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन दबा दें ताकि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। Thank you दोस्तों, राधे राधे दोस्तों।